नमस्कार विद्यार्थियों, DS Educator के इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। और आज मैं एक नई एग्ज़ाम अपडेट के साथ आपके साथ यहाँ पर आया हूँ। और एग्ज़ाम अपडेट यहाँ पर ये है, मैं आपको बता दूँ कि पहले जो कई दिनों से अखबारों में जो खबरें चल रही थी कि यूनिवर्सिटीज़ की एग्ज़ाम है वो पंद्रह मई के बाद होंगी, कुछ लोग बोल रहे थे कि इससे भी पहले हो सकती हैं, कुछ लोग बोल रहे थे कि जून में होंगी, जुलाई में होंगी। तो ये जो अफवाहों का दौर था वो चला आ रहा था। तो मैं आपको बता दूँ कि एक तो क्या है, विद्यार्थियों ने एक मूवमेंट चलाया था और अभी भी शायद वो चल रहा है कि बच्चों को सीधा प्रमोट किया जाए और इस बार टेस्ट नहीं लिया जाए, एग्ज़ाम नहीं ली जाए और डायरेक्ट प्रमोट कर दिया जाए। तो ऐसी बातें हैं वो चल रही हैं। तो मैं आपको बता दूँ कि फ़िलहाल जो सीन है उसमें यूनिवर्सिटी की एग्ज़ाम जो है वो होना लगभग लगभग तय है। तो आप इसमें देखोगे, मैं आपको बहुत संक्षिप्त में बताऊंगा और ज़्यादा समय भी आपका नहीं लूँगा। तो मैं आपको बता दूं कि कॉलेज और विश्वविद्यालय की परीक्षाओं के लिए एक कमेटी राजस्थान सरकार ने गठित की थी और उसकी रिकमेंडेशंस लगभग लगभग आ चुकी हैं। और पहले जो था समर वैकेशन वो इकतीस मई तक था। मैं आपको बता दूं समर वैकेशन इकतीस मई तक था और उसी हिसाब से यूनिवर्सिटी की कुछ जो खबरें निकल कर के आ रही थी कि एग्ज़ाम है वो जून में शुरू हो सकती हैं और कहा भी यही गया था अखबारों के माध्यम से। लेकिन अभी रिसेंटली जो नया अपडेट आया है, मैं आपको ये अजमेर राजस्थान पत्रिका के हवाले से बता रहा हूँ और निश्चित तौर पर ये खबर काफ़ी सही भी है, क्योंकि कई जगह से निष्कर्ष भी यही निकल कर के आ रहा है कि विश्वविद्यालय और कॉलेजों की जो परीक्षाएं हैं वो अब जून में नहीं हो पाएंगी, क्योंकि लॉकडाउन जो है फोर्थ शुरू हो चुका है। और अब तक की जो सूचनाएं मिली है उसके हिसाब से यह है कि जो समर वेकेशन है वो शायद पंद्रह जून तक बढ़ जाएगा, ऐसी सूचनाएं हैं और इसके आदेश राज्य सरकार शीघ्र ही शायद जारी कर देगी। तो ये एग्ज़ाम अभी शायद इस महीने यानी जून में तो पॉसिबल है ही नहीं, ये आप तय मान के चलें। तो वो जो पहले वाली खबर थी वो तो गलत हो गई कि एग्ज़ाम कब होने वाली है। तो अब बात आती है कि ये एग्ज़ाम और कब हो सकती हैं। यदि जून में ये एग्ज़ाम नहीं होती हैं तो ये एग्ज़ाम कब हो सकती हैं। तो इस खबर पर यदि आप गौर करोगे तो कॉलेज और विश्वविद्यालय की परीक्षाएं अब जुलाई में, और ये जो इसके कहा है वो किसने कहा है, प्रोफेसर पी सी त्रिवेदी। ये वाइस चांसलर हैं जोधपुर विश्वविद्यालय के और इस समिति के सदस्य भी हैं। तो इनके हवाले से ये सूचना है और ये काफ़ी हद तक पुख्ता सूचना है। तो मैं आपको बता दूं कि जुलाई में जो है वो परीक्षाएँ शुरू हो सकती हैं और ज़्यादातर चांस ये है कि जुलाई में परीक्षाएँ आपकी शुरू हो जाएंगी। कब तक शुरू होंगी इसमें अभी भी संदेह रहेगा। आ, मेरा ये मानना है कि आप आ, इस संदेह में ना पड़ें कि कब से होंगी। आप तो ये मान के चले कि एक जुलाई से लेकर के और पंद्रह जुलाई तक आपकी परीक्षाएं कभी भी शुरू हो सकती हैं। फर्स्ट जुलाई से लेकर आपकी परीक्षाएं कभी भी शुरू हो सकती हैं। ये बड़ी अपडेट है। इसके अतिरिक्त मैं आपको एक चीज़ और बता दूं कि जो पहले परीक्षाएं होंगी वो बीए फाइनल की होंगी, बीएससी फाइनल की होंगी, बीकॉम फाइनल की होंगी और इसके साथ पीजी फाइनल ईयर की होंगी। फाइनल की परीक्षाएं सबसे पहले होंगी और पीजी में जो सबसे पहले पेपर होंगे वो छोटी सब्जेक्ट्स के होंगे। छोटी सब्जेक्ट का मैं आपको बता दूं, छोटी सब्जेक्ट का मतलब ये है कि जिसमें नंबर ऑफ़ स्टूडेंट्स हैं वो कम रहते हैं। और नंबर ऑफ़ कम स्टूडेंट्स कैसी सब्जेक्ट में रहते हैं, जैसे इकोनॉमिक्स है, मैथमेटिक्स है, साइंस की सारी सब्जेक्ट हैं, कॉमर्स में भी बच्चे कम रहते हैं। और बड़ी सब्जेक्ट का मैं आपको बता दूं कि साहित्य है, हिंदी है, इंग्लिश है, पॉलिटिकल साइंस है, तो ये कुछ ऐसे विषय हैं जो काफ़ी बड़ी मात्रा में बच्चे लेते हैं, पढ़ते हैं। तो इस हिसाब से आप ये थोड़ा सा अपडेट रहें। और ये बहुत बड़ा कन्फ्यूज़न था जिसे मैं दूर करने का प्रयास कर रहा हूँ। और इस खबर का ऑथेंटिकेशन यही है कि एक सदस्य जो परीक्षा से संबंधित निर्णय लेने वाले के थे, डॉक्टर प्रोफेसर पीसी त्रिवेदी जी, उनका वक्तव्य राजस्थान पत्रिका में छपा है। अजमेर का ये आलेख है, आप ऑनलाइन पेपर पढ़ सकते हो वहाँ पे। तो वो इस खबर का आधार है। मैं अपनी तरफ से ज़्यादा कुछ ऐड ऑन नहीं कर रहा हूँ, लेकिन फिर भी मेरे बच्चे जो कि बार बार में फ़ोन करके पूछते हैं, मैसेज करके पूछते हैं, उनके लिए ये मैसेज है। और एक साथ मैं आपसे ये भी कहूँगा कि मेरे इस DS Educator के चैनल को आप सिर्फ सूचनाओं का चैनल नहीं मानें, इस पर मैं निरंतर पढ़ा रहा हूँ, आगे भी पढ़ाता रहूँगा। तो आप चैनल को शेयर करें, सब्सक्राइब करें। और इसके साथ जो और बातें मैं आपको बता रहा हूँ वो ये है कि इस जो वीडियो है इसको आप खुद ब खुद जो है शेयर कर देना अपने साथियों के साथ, जिससे कि मुझे शेयर नहीं करना पड़े। निश्चित तौर पर ये बड़ी अपडेट है कि जून में आपके पेपर नहीं हो पाएंगे और ये जो पेपर है आपके वो अब जुलाई में संभावित है, प्रस्तावित है। और यदि कोई बच्चा आपसे ये कहता है कि आपके पेपर नहीं होंगे तो आप उसके भ्रम में ना आए, आपके पेपर हंड्रेड परसेंट होंगे। तो तब तक मैं आपसे यही कहूँगा कि परीक्षाओं के लिए आपको शुभकामनाएं, ऑल द बेस्ट, और स्टे होम का पालन करें और घर पे रहें और सुरक्षित रहें। जय हिंद, जय Bharat। Thank you so much.